hlo guys, आ गए हैं lockup शो के popularity polls. कौन है नंबर वन पे और कौन है सबसे नीचे, चलिए बात करते हैं इस video में। किस सदस्य के सबसे ज़्यादा चांसेस हैं इस lockup शो के फर्स्ट सीज़न को जीतने के, वो भी हम आपको इस video में बताएंगे। video में बने रहें। चलिए बात करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त हरजोत और आप देख रहे हैं my YouTube channel different from other. अगर आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगे तो video को लाइक और चैनल को subscribe करना मत भूलना। चलिए बात करते हैं। जैसा कि आपको पता है, शो में अभी दस सदस्य हैं, जिसमें दो अभी वाइल्ड कार्ड्स गर्ल्स आई हैं और एक वाइल्ड कार्ड घर से बेघर हो गया है क्योंकि उसने शो के जेलर करण कुंद्रा से मिसबिहेव किया था। और बची टू वाइल्ड कार्ड्स। हम इन दो वाइल्ड कार्ड्स को अभी नहीं रैंकिंग देंगे, इन्हें हम नेक्स्ट वीक देंगे। चलो हम बात करते हैं इन टॉप एट में से आठवें नंबर पर है जो सबसे स्लो चल रही हैं इस शो में और जिसके सबसे कम चांसेस हैं इस सीज़न को जीतने के, वो है पूनम पांडे। जी हाँ, पूनम पांडे को इतना सपोर्ट नहीं मिल रहा और ये सबसे आठवें नंबर पर चल रही हैं अभी इस शो में सबसे नीचे चल रही हैं और इनके सबसे कम चांसेस हैं इस शो में जीतने के और ये नंबर एट पर हैं अभी। नंबर सात पर है निशा रावल। जी हाँ, निशा रावल, आप थोड़े शौक लग रहे होंगे क्योंकि ये अच्छा पार्टिसिपेट करती हैं और अच्छी डिबेट भी होती है इनकी contestants से, लेकिन इन्हें बाहर इतना प्यार नहीं मिल रहा जिससे ये थोड़ा ऊपर जा सके और ये नंबर सात पर अभी तक बनी हुई हैं। लेकिन इनका गेम इंटरेस्टिंग है देखने में, मुझे तो मज़ा आता है, लेकिन अभी तक ये popularity polls में नंबर सात पर हैं। नंबर छः पे है करणवीर वोरा। जी हाँ, करणवीर वोरा बहुत ही बड़ा नाम, लेकिन इस शो में वो बहुत ही ज़्यादा डाउन चल रहे हैं। इतनी स्ट्रेटजीज़ और इतना कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे और दर्शकों को इनकी गेम इस lockup शो में इतनी अच्छी नहीं लग रही, इसीलिए इन्हें दर्शकों का प्यार कम मिल रहा है और इनके काफ़ी कम चांसेस हैं इस शो को जीतने के और वो इस popularity poll में नंबर सिक्स पर बने हुए हैं। नंबर पाँच पर है सारा खान। जी हाँ, सारा खान नंबर पाँच पर हैं। इनकी बाहर अच्छी पॉपुलैरिटी है और ये इस शो में भी अच्छा कर रही हैं। जिस तरह से ये टास्क खेलती हैं और कंट्रीब्यूट करती हैं। दर्शकों को इनकी पर्सनैलिटी बहुत ही अच्छी लग रही है और इनकी पॉपुलैरिटी दिन पर दिन बढ़ती ही जा रही है और ये इस popularity poll में नंबर पाँच पे बनी हुई हैं। नंबर चार पे है social media queen Anjali Arora. जी हाँ, अंजलि अरोड़ा नंबर चार पे है। इन्होंने इस शो में आके अपनी अच्छी पहचान बनाई है। बाहर तो इन्हें दर्शक अच्छा प्यार पहले कर ही रहे थे, लेकिन इस शो में आकर भी इनके फैंस और बढ़ गए हैं, जो इन्हें अच्छा सपोर्ट करते हैं, जिससे इनकी पॉपुलैरिटी बढ़ दिन पर दिन बढ़ती जा रही है और वो इस popularity poll में नंबर चार पे बनी हुई है। नंबर तीन पे है पायल रोहतगी। जी हाँ, नंबर तीन पे है पायल। जी हाँ, पायल एक अपनी लीडरशिप क्वालिटी दिखा रही हैं इस शो में और गेम को काफ़ी इंटरेस्टिंग बना देती हैं, जिस तरह से वो गेम को खेलती हैं और टास्क को परफॉर्म करती हैं। इनकी गेम बाहर दर्शकों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रही है और इनके भी काफ़ी चांसेस लग रहे हैं इस शो को जीतने के या रनर अप तक पहुँच जाने के। अब बात करते हैं टॉप टू की। नंबर दो पे है शिवम शर्मा। जी हाँ, शिवम शर्मा नंबर दो पे बने हुए हैं। इन्होंने अपना गेम स्टार्टिंग से ही बहुत ही अच्छा दिखाया है। स्टेज से लेकर अभी तक इन्होंने अपना 200 परसेंट दिया है और इनकी इस माइंडसेट और जिस तरह से ये गेम खेलते हैं, देखकर बाहर दर्शक इनसे बहुत इम्प्रेस हुए हैं और इन्हें हर जगह सपोर्ट कर रहे हैं और इनके भी चांसेस हैं इस सीज़न को जीतने के, क्योंकि जिस तरह से ये शो को कंट्रीब्यूट करते हैं और टास्क अपनी सूझबूझ और स्पोर्ट्समैनशिप से खेलते हैं, दर्शकों को इनकी गेम बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रही है और इस popularity poll में ये नंबर दो पे बने हुए हैं। अब बात करते हैं कौन है नंबर वन पे, जिसके सबसे ज़्यादा चांसेस हैं इस lockup शो को जीतने के। वो और कोई नहीं, वो है stand up comedian Munawar Faruqui. जी हाँ, munawar फारूकी ने lockup शो में आकर तबाही मचा दी है। जिस तरह से इन्होंने अपना गेम दिखाया है, सभी इनसे बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस हुए हैं। जिस तरह से ये अपनी लीडरशिप क्वालिटीज़ दिखाकर अपना मास्टरमाइंड गेम खेलते हैं, दर्शकों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रहा है और इन्होंने काफ़ी लोगों को पीछे छोड़ दिया है। इन्हें हर हफ़्ते आकर kangana ranaut भी प्रेज करती हैं। जिस तरह से ये गेम खेलते हैं और गेम को अच्छी तरह पढ़कर इंटरेस्टिंग कर देते हैं और इजीली जीत जाते हैं। और इस popularity poll में भी ये नंबर वन पे बने हुए हैं और इनके सबसे ज़्यादा चांसेस हैं इस lockup शो को जीतने के। और इनमें और नंबर दो में भी काफ़ी अंतर है। तो अभी तो इनके सबसे ज़्यादा चांसेस हैं lockup सीज़न फ़र्स्ट को जीतने के। और आपको क्या लगता है किस सदस्य के सबसे ज़्यादा चांसेस हैं इस शो को जीतने के? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और ऐसी ही इंटरेस्टिंग और lockup शो के रिलेटेड वीडियोस इस चैनल पर डालता रहूँगा। सो video को लाइक और इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलना। This video is for you, so please like the video and subscribe the channel. Thank you guys, this is for you.